चंबा की भरमोर विधान सबक शेतर से जीत कर आए डॉक्टर जनक राज ने सरकार से निशुलक सरकारी अस्पतालों में सेवाय देने की अनुमती मांगी है इसको लेकर डॉक्टर जनक राज ने मुख्य मंत्री सुक्विंदस या सुक्खु को पत्र भी लिखा है और जिसमें उन्होंने कहा है कि वे बिना किसी वेतन भत्ते के नियूरो सर्जरी के मरीजों को सेवाय देना चाहते हैं डॉक्टर जनक राज ने कहा कि उन्होंने काफी लंबे समय तक परदेश में स्वास्थे के क्शेतर में अपनी सेवाय दी है और अवह राजनीती में उत्रे और भरमोर विधानसबा क्षेतर से जीत कर विधानसबा पहुँचे हैं ऐसे में जो उनका नुभव है वह उसका उपयोग कर लोगों के हित के लिए अस्पतालों में अपनी सेवाय जारी रखना चाहते हैं वह सरकार से बिना पैसे लिए मरीजों की सेवा करना चाहते हैं सरकार जो उचित समझे मेडिकल कॉलेज चमबा या टांडा मेडिकल कॉलेज में ये सेवाय देने के लिए उन्हें अनुमती दे सकती हैं उन्होंने कहा कि इसको लेकर मुख्यमंती सुख्विंदस या सुख्व को पत्र लिखा है और यदि उन्हें अनुमती मिलती है तो वह निशुलक तोर पर अपनी सेवाय अस्पतालों में देना चाहते हैं उन्होंने कहा कि नीजी अस्पतालों से भी उन्हें आफर आ रहे हैं लेकिन उनके पास जो अनुभव है वे परदेश की जरूरत मनलोगों के लिए करना चाहते हैं बता दे रॉक्टर जनक राज नीरो सर्जरी में स्पेशलिस्ट है और आईजी अमसी में कई सर्जरी कर चुके हैं